और आप इस बात पर जोर दे रहे थे कि इस देश में कम चुनाव होने चाहिए, क्योंकि शायद तब पॉलिटिशियंस ज़रूरी मामलों पर ध्यान दें,
आ, मैंने कम नहीं कहा, मैंने कहा ज्यादा केंद्रित।
इतने ज़्यादा बिखरे हुए नहीं।
हाँ, देखिए अभी होता यह है कि अभी अगर यहाँ की या वहाँ की कुछ राज्य सरकारें गिर जाएं या कुछ हो जाएं, बीच बीच में आप खुद ही देखिए, आप तो न्यूज़ बिजनेस में हैं, आप जानती हैं लगभग हर समय आप लोग इलेक्शन की बातें करते रहते हैं।
हम्म।
एक लोकतांत्रिक देश में जब आप चुनाव की बात करते हैं तो आप हमेशा समझदारी भरी बातें नहीं करते हैं, ठीक है? आप वो कहते हैं जो पॉपुलर है।
हम्म। हम्म।
तो पांच साल में एक बार हम चुनाव करवा सकते हैं। ये नहीं कि हर साल हर साल कहीं ना कहीं चुनाव चलते रहते हैं। हर राज्य का चुनाव राष्ट्रीय चुनाव जैसा बन गया है। देखिए अभी अगर कहीं दूसरे राज्यों में चुनाव चल रहा है, पर ऐसा लगता है जैसे हर जगह चुनाव चल रहे हैं, क्योंकि आप मुझे छोड़ेंगे नहीं। अगर असम में कोई इलेक्शन चल रहा है तो आप उसे मेरे घर तक ले आएंगे। तो मुझे लगता है कि यहीं पर इलेक्शन हो रहे हैं।
हम्म।
हर समय इस तरह के लुभावने वादे होते रहते हैं, जो असल में किया जाना चाहिए वो हो ही नहीं पाता। मुझे लगता है इसके लिए कोई कानून होना चाहिए। इलेक्शन के लिए एक निश्चित समय सीमा होनी चाहिए। इस दौरान इसकी गुंजाइश हो सकती है कि लोग क्या कहते हैं और करते हैं, पर इसके अलावा का जो टाइम है वो काम का टाइम होना चाहिए।
हम्म। तो, तो चुनावों की संख्या कम करें या विस्तार?
विस्तार खत्म हो जाना चाहिए, ये पूरी तरह खत्म हो जाना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछें, अगर आप चाहें तो सारे विधानसभा चुनाव एक टाइम पर और लोकसभा चुनाव दूसरे टाइम पर, और ये पूरे हो जाने चाहिए। लोग इसका विरोध करेंगे क्योंकि कई राजनीतिक मुद्दे हैं, मुझे पता है, पर राजनीतिक मुद्दे तो हमेशा रहेंगे। लोगों के मुद्दे, इस देश के मुद्दे, इस देश को आगे बढ़ने का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है। हमने इसी के लिए उन लोगों को चुना है।